पंजाब सरकार ने कीता अपना वादा पूरा ते सब इंस्पेक्टर दी रिक्रूट्मेंट दी नोटिफिकेशन जारी कर दिती गई है इस एक्जाम दी एप्लिकेशन परणली पोर्टल साथ फरवरी शामी साथ वजे खुल जाएगा ते अठाई फरवरी राती ग्यारा वाज के पच्वंजा मिन्ट तक एपोर्टल ओपन रहेगा वांस दे पोर्टल ओपन तुसी पंजाब पुलिस दी ओफिशल वेबसाइट www.panjabpulis.gov.in ते जाके अपना फॉर्म पार सकदे हो ते अपना सपना सा कार करन दा पहला स्टेप ले सकदे हो होना सी वेख लेन्या कि इस एक्जाम दी eligibility criteria की हन सब तो पहला जैसी एज दी गाल करिये ता पहली जनुरी दो हजार तई नू minimum age तो अड़ी होनी चाहिए 18 साल अते maximum age होनी चाहिए 18 साल Now based on different different categories साननू relaxation भी provided है जिमें की schedule class ते backward classes नू पांच साल दी relaxation दित्ती गई है इस दा मतलब की maximum age limit for schedule class and backward class is 33 years जैसी एक service men दी गाल करिये ता ओ की कार सकदे हान अपनी actual age तो जिनने साल ओना ने service दित्ती है armed forces विच ओननू minus कर दन ते जे ओना दी age maximum age limit तो 3 साल दे विच कार पह रही है ताओ eligible ने इस exam ले ते जे असी regular government employees दी गाल करिये जो की इधर Punjab government या किसे भी होर state या central government दे अंडर काम कर रहे हैं उनना नू भी 5 साल दी relaxation provided है हुन चल दे है education qualification दे उत्ते इस लिए eligibility criteria है simple graduation इदा मतलब कि पामे तुसी बी ए कीती होए बी टेक कीती होए बी एससी कीती होए बी कॉम कीती होए ताम ही तुसी eligible हो सब इंस्पेक्टर दे पेपर ली हुन इस पेपर दा selection process की है ए पेपर तिन स्टेजिस्टे कंड़क्ट कराया जाएगा स्टेज 1 जिसविट तुआड़े तिन पेपर होँगे पेपर 1, पेपर 2 and पेपर 3 स्टेज 2 विल बी physical measurement test अते स्टेज 3 फाइनल तौड़ी होएगी document scrutiny उन असी स्टेज वाइस देख लेने है सब तो पहला ता स्टेज 1 स्टेज 1 विच as I said तौड़े कोल तिन पेपर होँगे पेपर 1 जिड़ा है उस विच होँगे 100 question ते हर question 4 marks दोएगा इट मेंस कि पेपर 1 तौड़ा 400 marks दा है पेपर 2 विच भी 100 questions होँगे एक question 4 marks दा सो उस चिवी तौड़े 400 marks count होँगे ते पेपर 3 है अपना पंजाबी qualifying exam एपेपर सिरफ qualifying nature दा है जिस विच तुसी 50% marks लेके आने हान एपेपर पंजाब marks दा होँगा इस दा मतलब 25 marks सिरफ तो नू लेके आने हान जे तुसी एस पेपर नू clear नहीं कर दे ता तो आड़ा पेपर 1 या पेपर 2 भी clear करन दा कोई फाइदा नी होएगा हुझे पेपर 1 दा syllabus वेख लिए सब तो पेला पेपर 1 दो कंटे दी duration दा होएगा इस विच आएगी general awareness quantitative aptitude and numerical skills आते section 3 विल भी Punjabi language skills general awareness दी जैसी गाल करिये उस विच आड़ी को ला आजन दा है quantitative, aptitude to numerical skills विच आड़ीकोल आजन दे हा numbers, decimals, ratio, etc. and Punjabi language skills आड़ीकोल है sentence completion error detection, reading comprehension and so on हुझे चल दे हाँ paper number 2 ते paper number 2 वी तिन sections दे डिवाइड़े सब तो पहला section है logical and analytic reasoning and data interpretation second section तो आड़ीकोल computer-based knowledge आजन दे है digital literacy and computer awareness and section 3 will be English language skills and as I said एक पेपर वी तोड़ा दो कंटे दा हुएगा जिस्विच 100 questions होंगे ते 400 marks दा ए पेपर है तो जे पेपर 3 दिगाल करिये इस दी duration होईगी एक कंटा तो आड़ीकोल questions होंगे पंजाब ते तुसी सिरफ 25 marks एच लेके आने हन ते ए वाले जड़े marks ने ए तोड़े merit which count नहीं होंगे जे असी negative marking दी गाल करिये ते पेपर 1 ते पेपर 2 इना विच 1 4th negative marking है इस दा मतलब जे एक question चार marks दा है सो उस विच 1 mark दी तोड़े कोल negative marking है वेराज पेपर 3 विच कोई negative marking नहीं है ए रिया पेपर दी eligibility criteria, pattern ते किन्ने stages ये exam होएगा CBL is soon getting a tailor-made course for you जिस दी announcement जल्दी साथे channel ते कीती जाएगी So stay tuned, रब रखा